Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for Competitive Examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम बात करने वाले हैं अपना जो dfccil का एग्जाम होने वाला है, इसमें General Science का सेक्शन जो कि आपका 24 क्वेश्चंस का पूछा जाना है। अभी आपका इसमें टॉपिक चल रहा है द पीरियोडिक टेबल, यानी कि हमने यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें खत्म करी हैं, डिजीज़ वगैरह खत्म किए हैं, बायोलॉजी के भी कुछ टर्म्स खत्म किए हैं और अभी हम पीरियोडिक टेबल को खत्म करने लग रहे हैं। और आज आपकी क्लास नंबर 13 है, ठीक है। इससे पहले अगर आपने classes नहीं देखी हैं तो वो जाकर के देख के आओ। और यहाँ पर आज आपकी पीरियोडिक टेबल की लास्ट क्लास होने वाली है। इसमें मैं आपको जो बचे हुए ट्रेंड्स हैं वो कराऊंगा। इसके अलावा आपको एलिमेंट्स याद कैसे करने हैं ये भी बताऊंगा, ठीक है ना। एलिमेंट्स याद करने में बच्चों को बहुत सारी दिक्कत होती है, तो एलिमेंट कैसे याद करने होते हैं ये भी मैं आपको इसमें सिखाऊंगा, ठीक है। या इसमें नहीं तो फिर मैं आपको कोई शॉर्ट वीडियो बना दूंगा, अभी आप देखना आगे मैं आपको कैसे कैसे चीजें बताने वाला हूँ, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। और इससे पहले आपको क्या करना है, क्लास 1 टू 12 देख करके आना अगर आपने पहले की classes नहीं देखी हैं। और साथ के साथ आपको मैंने 7 सेट करा रखे हैं एनटीपीसी और आरआरबी जेई वाले, वो आप कर लेना, ठीक है। चलो शुरू करते हैं आज का सेशन। क्लास नंबर 13 है। चलो यहाँ पर मैंने आपको कुछ ट्रेंड्स वगैरह कल बता दिए थे, 3 ट्रेंड बताए थे। अब हम फोर्थ नंबर पे आगे बढ़ रहे हैं और ये जो फोर्थ वाला नंबर है ना, इसमें आपका एक के अंदर चार चार ट्रेंड मैं बताऊंगा, आपको कैसे रिलेट करना है चीजों को वो आप अच्छे से देखते जाना। मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ मेटालिक कैरेक्टर किस किस के बारे में हम देखो बात करेंगे। सारी की सारी चीजें ना इसमें ये जुड़ी हुई हैं। मेटालिक कैरेक्टर हो गया आपका, यहाँ पर इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर हो गया, ठीक है, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी, ठीक है। और फिर आपका यहाँ पर मैं क्या कराऊंगा इसके अलावा एंड नॉन मेटालिक कैरेक्टर, ये सारी की सारी चीजें ना आपका एक ही रीजन पे डिपेंडेंट है, तो ये मैं आपको साथ के साथ बताऊंगा। And non metallic character, non metallic, ये आपका डबल आर नहीं होगा यहाँ पर, ठीक है, नॉन मेटालिक कैरेक्टर। इसके अलावा हम क्या करेंगे नॉन मेटालिक कैरेक्टर के अलावा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, नेगेटिविटी, ठीक है। तो इसको आप यहाँ पे हेडिंग डालो। ये चारों के चारों टर्म हम एक साथ समझने वाले हैं, ठीक है। ज्यादा हम क्योंकि देखो सारी की सारी चीजें रिलेटेड है तो इसे ज्यादा इधर उधर नहीं फेंकना है, बस एक साथ आपको क्लस्टर में याद रखना है। सबसे पहले मैं आपसे ए नंबर पे इसमें बात करूंगा किसकी, ग्रुप्स की, ठीक है। ग्रुप्स के अंदर देखते हैं। अब देखो अगर आपसे कभी भी बोला जाए ग्रुप के अंदर जो मेटालिक कैरेक्टर है वो कैसा होता है, तो जैसे ही आप किसी भी ग्रुप में क्या करते हो, अप टू डाउन मूव करोगे, ठीक है। क्या करोगे भाई, किसी भी ग्रुप में अप टू डाउन मूव करोगे तो जो मेटालिक कैरेक्टर है, ध्यान देना, मेटालिक कैरेक्टर होता है आपका इंक्रीज, मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीजेस, लिख लो इसको, मेटालिक कैरेक्टर क्या कर जाता है आपका, इंक्रीज कर जाता है। अब देखो मेटालिक कैरेक्टर कैसे इंक्रीज करेगा, एक बार मैं आपको फिर से पीरियोडिक टेबल पे लेके आता हूँ। अगर मैं आपसे यहाँ की इस वाले फर्स्ट वाले ग्रुप की बात करूँ, अच्छा फर्स्ट वाले ग्रुप में हाइड्रोजन नहीं होता है, मैंने आपको बहुत बार बताया है, कल भी किसी बच्चे ने कमेंट किया सर हाइड्रोजन, अरे भाई हाइड्रोजन को स्पेशल पोजीशन दी, दी गई है, बताया था कि नहीं बताया था मैंने? ये तो मेटल भी नहीं होता, नॉन मेटल होता है हाइड्रोजन। देखो ये क्या है आपका लिथियम है, ये आपका सोडियम है, ये पोटेशियम है, ये रूबिडियम है, ये सीजियम है और ये आपका फ्रांसियम है। अब मैंने आपसे बताया था, देखो ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि इसका साइज छोटा होता है Na का और बड़ा होता है, सोडियम का और सॉरी पोटेशियम का और बड़ा होता है, रूबिडियम का और बड़ा है, फिर ऐसे ऐसे साइज आपका बढ़ता जाता है। क्यों बढ़ता जाता है आपको पता है क्या? मैंने आपको कल यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके दिखाया था। ये टू कॉमा वन होता है, ये two comma eight comma one होता है, ये two comma eight comma eight comma one होता है, ठीक है। यानी कि एक एक शेल बढ़ती जा रही है। तो मुझे एक बात बताओ आप, यहाँ पर क्या हुआ, आपका मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज हुआ, लेकिन आपने एक चीज और देखी, यहाँ पर ये शेल बढ़ती जा रही है। तो मैंने आपको एक बात बताई थी, जैसे जैसे एटम का साइज बढ़ जाएगा ना, उससे क्या होगा कि आपका ये जो लास्ट में एक इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ है, क्या है भाई, लास्ट में जो इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ है ये आपका बीच में होता है न्यूक्लियस। इन दोनों के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है या फिर जो न्यूक्लियस इसको बाइंड करके रखता है, बाइंडिंग एनर्जी है, वो थोड़ी सी कम हो जाएगी इस इलेक्ट्रॉन के लिए। यानी कि अगर इस इलेक्ट्रॉन को मैंने लूजली पकड़ा हुआ है, सोचो मैं न्यूक्लियस हूं, मैंने अपने इलेक्ट्रॉन को बहुत लूजली पकड़ा हुआ है, तो यहाँ पे ये जो इलेक्ट्रॉन है इसके लूज होने की जो क्षमता है, यानी कि इसके लूज होने की जो चांसेस है वो बहुत ज्यादा है। और यहाँ पर ये एलिमेंट करेगा क्या, अब देखो आपको मैंने क्या बताया, लास्ट वाली ऑर्बिट में या तो एट इलेक्ट्रॉन हो या फिर आपके एटीन, और ये वाली जो शेल है, अगर मैं आपसे यहाँ पे सोचो बात कर रहा हूँ, अपना पोटेशियम की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, तो पोटेशियम में क्या होगा, ये लास्ट वाली ऑर्बिट यहाँ पे कितने आने चाहिए भाई, आठ आने चाहिए। तो वो ऐसा तो है नहीं कि सात इलेक्ट्रॉन ले लेगा एक साथ, वो तो ये सोचेगा कि अरे मैं ये एक इलेक्ट्रॉन जो है मेरे पास, मैं इसको दे देता हूँ किसी और को, ठीक है, और मैं अपने आप में क्या हो जाऊंगा, लेट अस से सोडियम है तो ये क्या करेगा, अपना एक इलेक्ट्रॉन किसी और को दे देगा और टू एट बन जाएगा, ठीक है। अब इस टू एट बनने का मतलब क्या है, अगर इसने यहाँ पे अपना एक इलेक्ट्रॉन किसी को दे दिया, बात समझना, तो ये कैसा हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा ना। तो इसे जो आपका Na प्लस होता है ना, ये जो Na प्लस होता है, कहीं कहीं आपने देखा होगा Na plus C L minus लिख देते हैं ना, तो इसका मतलब होता है कि ये जो बॉन्ड बना है ना इस कंपाउंड में, इसमें सोडियम ने अपना इलेक्ट्रॉन दिया है, क्लोरीन ने एक इलेक्ट्रॉन लिया है, क्योंकि आपको पता होगा क्लोरीन की, देखो मैं आपको समझाता हूं, क्लोरीन की जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होती है वो क्या निकल के आती है, टू एट सेवन निकल के आती है, इसकी होती है टू एट वन। तो इसने कहा तुम मेरा एक इलेक्ट्रॉन ले लो, तुम भी निर्वाणा प्राप्त कर लो, मैं भी निर्वाणा प्राप्त कर लूं। तो जो इलेक्ट्रॉन देता है वो प्लस का हो जाता है, जो इलेक्ट्रॉन ले लेता है वो माइनस का हो जाता है। इसलिए अब आप देखोगे क्लोरीन जो है ना वो आपका क्या है, क्लोरीन नॉन मेटल है, और ये जो आपका सोडियम है वो सोडियम क्या है भाई, सोडियम आपका मेटल है। तो ध्यान देना, अगर कोई मेटल है तो वो कैसा होगा, इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा। अगर कोई मेटल होता है तो उसको क्या बोला जाता है, इलेक्ट्रोपॉजिटिव बोला जाता है उसको। तो आपको ये क्वेश्चन भी सीधा का सीधा पूछा जाता है।
क्लियर है? बात समझ में आ रही है? क्यों बोलते हैं इसको इलेक्ट्रोपॉजिटिव? क्योंकि ये अपना इलेक्ट्रॉन लूज करने की इसके पास ज्यादा टेंडेंसी होती है, यानी कि जो सोडियम होता है वो अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर देगा। अब समझ में आ गया होगा क्यों लूज करेगा, बात मेरी क्लियर हो गई क्या? चलो, इसलिए अगर मैं आपसे बोलूं कि ग्रुप में जब हम जैसे अप टू डाउन जा रहे हैं, मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज कर रहा है, तो मुझे बताओ भाई इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर का फिर क्या होगा? इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर, इलेक्ट्रोपॉजिटिव कैरेक्टर जो होता है वो भी आपका क्या कर जाता है, इंक्रीज कर जाता है, ठीक है। क्या कर जाता है भाई, इंक्रीज कर जाता है। अब आप कहोगे सर ये वाली बात तो चलो ठीक है, हमने तो यहाँ पे एक तरफा बात कर दी, ये तो मेटल मेटल की बात हो गई, लेकिन अगर हम नॉन मेटल की बात करेंगे तो क्या होगा, ठीक है ना। तो हमें सारी की सारी चीजें समझनी। अब ये ना छपवाने को तो मैं आपको एक मिनट में छपवा दूं, आपके दिमाग में कुछ पता भी नहीं पड़ेगा कि ये क्या हो गया भैया, नॉन मेटल में कुछ हो रहा है, मेटल में कुछ हो रहा है। लेकिन ये जो चीज ये जो चीजें मैंने समझाई है ना, इससे आपके माइंड में हमेशा रहेगा, कभी कंफ्यूज भी नहीं हो गई। ये बात तो मैंने कर दी, चलो मेटल में मेटालिक कैरेक्टर तो भाई मेटल में ही होगा ना, लेकिन अब सपोज करो मैं यहाँ पे नॉन मेटल की बात करूंगा तो क्या होगा, ये है आपका पूरा का पूरा नॉन मेटल वाला एक ग्रुप। तो देखो यहाँ पर भी आपकी हम बात करेंगे किसकी, यहाँ पे अगर हम, अगर हम नॉन मेटल्स को देख रहे हैं तो नॉन मेटेलिक कैरेक्टर की बात करनी पड़ेगी हमें। किसकी बात करनी पड़ेगी, नॉन मेटालिक कैरेक्टर की, ठीक है। अब मैं इस वाले ग्रुप को उठा रहा हूं, देखो यहाँ पे आपका जो फ्लोरीन है इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, ये हो जाएगा आपका टू कॉमा सेवन, ठीक है। फिर आपका क्लोरीन क्या हो जाएगा, टू कॉमा एट कॉमा सेवन हो जाएगा। तो आप देख रहे हो भाई डाउन ग्रुप जाने में हर ग्रुप में ऐसा ही होता है कि एक एक शेल ज्यादा बढ़ जाती है, यानी कि एटॉमिक साइज बढ़ता जा रहा है, ठीक है। तो अब जरा आप यहां पर देखिए, यहाँ पे आप सबसे पहले तो एक पॉइंट नोट डाउन करो, फॉर नॉन मेटल्स क्या होगा आपका जो नॉन मेटालिक कैरेक्टर है, जो आपका नॉन मेटालिक कैरेक्टर है उसके साथ में क्या होगा, नॉन मेटालिक कैरेक्टर। तो भाई नॉन मेटालिक कैरेक्टर आपका हो जाएगा डिक्रीज, ठीक है, ध्यान रखना नॉन मेटालिक कैरेक्टर क्या होता है, डिक्रीज होता है। अब ये नॉन मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीज कैसे हो रहा है सर, देखो तो यहाँ पे मैं आपको बताता हूं। मैंने आपसे क्या बोला, जब भी हम मेटल की बात करेंगे तो हम बोलेंगे जितना ज्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होगा उतना ज्यादा अच्छा मेटल होगा वो। लेकिन अगर हम, यानी मेटल अच्छा कैसे होगा, इलेक्ट्रोपॉजिटिव होने का मतलब क्या है, जितनी जल्दी वो अपना इलेक्ट्रॉन फेंक के दे देगा ना, ये लो तुम लो मेरा इलेक्ट्रॉन, तो वो हो जाएगा मेटल। तो जिसके पास ज्यादा शेल होगी, जिसकी अट्रैक्शन फोर्स सबसे कम होगी, वही तो अपना इलेक्ट्रॉन फेंक देगा, चलो ले जाओ। तो ऐसे होता है ये फ्रांसियम में। लेकिन लेकिन भाई यहाँ पे जब हम नॉन मेटल की बात करते हैं तो आपका पिक्चर में आता है इलेक्ट्रोनेगेटिव बिहेवियर, ठीक है। इलेक्ट्रोनेगेटिव बिहेवियर की हम बात करते हैं, हम समझो यार इलेक्ट्रोनेगेटिव मैंने आपको क्या बताया था, इलेक्ट्रोनेगेटिव ये Cl माइनस कैसे बना था, ये तो इसने एक इलेक्ट्रॉन ले लिया था एक्स्ट्रा। अच्छा ये माइनस साइन क्यों आ गया इस पे, क्योंकि इसका ध्यान देना Cl के पास में एक्चुअली में प्रोटॉन कितने हैं, 17 है, लेकिन जब ये एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा तो इसके पास इलेक्ट्रॉन कितने हो जाएंगे, 18 हो जाएंगे। तो एक इलेक्ट्रॉन ज्यादा हो गया ना, बैलेंस नहीं बन पा रहा है, इसलिए यहाँ पे Cl में माइनस चिपका देते हैं। अरे समझ में आ रहा है, बहुत ईजी होता है। देखो अब अगर मैं इलेक्ट्रोनेगेटिव इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की बात करूं तो मेटालिक कैरेक्टर में क्या होगा मुझे बताओ जरा। जैसे जैसे हम नीचे जा रहे हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या होनी चाहिए, आपको क्या लगता है? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मैंने क्या बताई, जैसे लेटेस्ट से आपका ये क्या है, आपका फ्लोरीन है और ये आपका एक क्लोरीन का एटम है, ठीक है। क्लोरीन का एटम बड़ा है क्योंकि इसमें एक शेल ज्यादा है। अब जब ये आपका क्लोरीन का एटम है और ये फ्लोरीन का है, अगर ये बड़ा हो गया तो इनके बीच की जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है वो कम हो जाएगी। अगर न्यूक्लियस जो है वो आपका यहाँ पे इलेक्ट्रॉन को खींच ही नहीं पा रहा है आसानी से, तो फिर ये बाहर वाले इलेक्ट्रॉन को क्या ही एक्वायर करेगा इतनी जल्दी। लेकिन जो आपका फ्लोरीन होता है वो बहुत जल्दी यहाँ पे एक्वायर कर जाएगा इलेक्ट्रॉन को। अरे बात समझ में आ रही है क्या? तो जैसे ही ये यहाँ पर आपका इलेक्ट्रॉन को जल्दी जल्दी एक्वायर करेगा तो ये ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा आपका फ्लोरीन, और क्लोरीन कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, क्योंकि जो इलेक्ट्रॉन को जितना जल्दी आपका एक्वायर करता है, जितनी जल्दी इलेक्ट्रॉन को खींचता है, वो उतना ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी भी क्या करेगी, डिक्रीज करेगी। अरे समझ गए क्या? कभी दिक्कत आएगी आपको इसमें? समझ गए कैसे कैसे होता है ग्रुप में? अगर मेटल है तो उसका मेटालिक कैरेक्टर इंक्रीज होता है, लेकिन अगर नॉन मेटल है तो उसका नॉन मेटालिक कैरेक्टर डिक्रीज होगा। क्लियर है हमेशा के लिए आपका, जिंदगी भर कभी नहीं भूलना, ठीक है ना। चलो अब यहां पर हम बात करेंगे कि भाई पीरियड में यहाँ पे क्या क्या साइन चल रहा होगा। तो ये चीज आपको क्लियर हुई क्या? ये ना चार लाइनें लिखवाना बहुत ईजी है, लेकिन इसके पीछे का रीजन समझाने में ना बहुत चीजें लगती हैं, तो आपको I hope अब समझ में आ गया होगा, है ना। अच्छा, एक दो एनोमलीज होती हैं, यानी कि आपके एक दो अपवाद होते हैं, लेकिन जो अपवाद होंगे वो मैं आपको अलग से लिखवा दूंगा, उनमें हम ज्यादा डीप नहीं जाएंगे, क्योंकि फिर वो आपका चीज पूरी केमिस्ट्री में आ जाती है, वो फिर आपके एग्जाम में नहीं आएगी, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये सब नहीं आता। जो बेसिक समझा रहा हूं वो देखते जाना, ठीक है। अब हम बात करने वाले हैं ग्रुप का सीन, तो चलो ठीक है। अब हम पीरियड्स में बात करेंगे कि मेटालिक कैरेक्टर का क्या होगा, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी का क्या होगा, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का क्या होगा, नॉन मेटालिक कैरेक्टर का क्या होगा, कहां पर पीरियड्स में। तो अब आप ना खुद बताने में सक्षम हो, जिन्होंने मेरी बात सुन ली होगी ना ध्यान से। अब मुझे जरा आप एक बात बताओ, ये आपका सोडियम है, सोडियम के पास यहाँ पे क्या एक इलेक्ट्रॉन है वैलेंसी शेल में, ठीक है। मैग्नीशियम के पास दो इलेक्ट्रॉन है वैलेंसी शेल में, एल्यूमिनियम के पास में तीन इलेक्ट्रॉन है, आपका सिलिकॉन के पास में चार है, आपका फास्फोरस के पास पांच है, सल्फर के पास छह है, सात है, आठ है, ठीक है। तो मुझे एक बात बताओ, यहाँ पर ये जो है आपका जो सोडियम है वो क्या करेगा, अपना एक इलेक्ट्रॉन दे देगा, बोलेगा चलो ठीक है ले जाओ। आपका जो मैग्नीशियम है वो भी बोलेगा दो इलेक्ट्रॉन ले जाओ, मैं अपने छह को इलेक्ट्रॉन एक्वायर करना तो बहुत मुश्किल है। एल्यूमिनियम बोलेगा मेरे भी तीन इलेक्ट्रॉन ले जाओ। लेकिन लेकिन जैसे ही आपका यहाँ पे सिलिकॉन आया, ये बोलेगा मेरे पास में ऑलरेडी चार इलेक्ट्रॉन है, अब मैं अपने चार क्यों दूं, तुम मुझे अपने चार दो, ठीक है। तो इनकी लड़ाई चलती रहती है। तो खैर यहाँ पे आया फास्फोरस, फास्फोरस ने कहा मेरे पास तो पांच हैं, अब मैं अपना इलेक्ट्रॉन दूंगा नहीं, तुम्हारा इलेक्ट्रॉन लूंगा, और जो लेता है वो क्या होता है, नॉन मेटल होता है। यानी कि आपका देख रहे हो यहाँ पे मेटालिक कैरेक्टर क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, और जो नॉन मेटालिक कैरेक्टर है वो इंक्रीज होने लग रहा है, ठीक है ना। चलो <coughs> तो देखो यहाँ पर आपका क्या हो गया है, अरे क्या बता रहा था मैं, ठीक है, यहाँ पे आपका इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर यानी कि आपका क्या होने लगा, यहाँ पे कम होने लगा, यानी कि अपना इलेक्ट्रॉन देना धीमे धीमे क्या कर रहा है, देखो ये यहाँ पे एल्यूमिनियम तक तो उसने अपने इलेक्ट्रॉन दिए, लेकिन फिर सिलिकॉन से ये आनाकानी करने लगा और फिर फॉस्फोरस आते आते बोला अरे भाई मैं नहीं दे रहा अब, ठीक है। तो इसने कहा मैं तो इलेक्ट्रॉन लूँगा दूँगा नहीं, ठीक है। ये कहानी आगे चलने लग गई। तो यानी कि जो आपका इलेक्ट्रोपॉजिटिव करेक्टर है वो डिक्रीज हुआ, इलेक्ट्रोनेगेटिव करेक्टर इंक्रीज हुआ, क्योंकि अब ये इलेक्ट्रॉन ले रहा है तो अब ये इंक्रीज होने लगा। नॉन मेटालिक करेक्टर इंक्रीज हुआ, मेटालिक करेक्टर डिक्रीज हुआ। अरे बोलो हाँ, क्लियर हो गया क्या, समझ में आ गया पूरा? चलो अब ये आपके पूरे के पूरे चार के चार पॉइंट एक साथ निपट गए और ग्रुप और पीरियड मिला के आठ पॉइंट निकट, यहाँ से आपके आठ पॉइंट निपटे हैं पूरे के पूरे, ठीक है। और आपका कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो गया होगा। एनिमली है एक दो चार तो वो हम आ, मैं आपको टाइम टू टाइम करा दूँगा, बाकी ये आपका बेसिक है। चलिए ये हो गया, ये हो गया, नेक्स्ट वाले पे आते हैं। पीरियड में आपने नोट डाउन किया क्या? देखो पीरियड में आप लिखो, यहाँ पे क्या लिखोगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ये क्या होगी भाई, इंक्रीज करेगी, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इंक्रीज करेगी। कहाँ जा रहे हैं हम, लेफ्ट टू राइट जाने लग रहे हैं, ठीक है। और आपका जो इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी है, पॉजिटिविटी को मैं ऐसे लिख दे रहा हूं तो ये समझ जाना आप, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी लिखा हुआ है ये। इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी आपकी क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। क्या लिख दोगे यहाँ पर आप, डिक्रीज होने लग रही है। इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी क्या होती है, बेसिकली ये मेटालिक करेक्टर ही होता है, तो आपका मेटालिक करेक्टर क्या हो रहा है, अगेन ये आपका डिक्रीज हो रहा है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी मतलब नॉन मेटालिक करेक्टर आपका क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है। लिख लोगे ना ये सभी का सभी, अरे बोलो हाँ, ठीक है। चलो शुरू, अब अपने नेक्स्ट वाले पॉइंट पे आते हैं। तो भाई नोट डाउन करो, यहाँ पर आपका कौन सा पॉइंट आ गया, फिफ्थ वाला पॉइंट आ गया है ना। चलो फिफ्थ वाला पॉइंट यहाँ नोट डाउन करो। अब हम बात कर रहे हैं आपकी रिएक्टिविटी की, ठीक है। तो लिखो यहाँ पर केमिकल रिएक्टिविटी आपकी किस तरीके से वरी करती है, केमिकल रिएक्टिविटी। अब ये जो केमिकल रिएक्टिविटी है ना, देखो ये कैसे आपका यहाँ पे वरी करेगी, इसको बहुत आराम से समझना, फिर आपको सारी चीजें क्लियर होंगी। अब यहाँ पे मैं फिर से आ गया अपनी पीरियोडिक टेबल पे और मैंने उठाया ये वाला आपका जो आ, ये अपना पर्टिकुलर पीरियड है, आपका सोडियम है, मैग्नीशियम है, एल्यूमिनियम है, सिलिकॉन, फास्फोरस, सल्फर, क्लोरीन। अभी आर्गन को नहीं ले रहे हैं, आपको पता है क्या, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। ये वाला जो लास्ट वाला आपका ग्रुप है, इनके एलिमेंट से हमें लेना देना होता नहीं है इतना, क्योंकि ये सारे के सारे होते हैं नॉन रिएक्टिव। क्यों होते हैं नॉन रिएक्टिव? क्योंकि ये तो भाई पूरे की पूरे इलेक्ट्रॉन भरे बैठे हैं, इनको किसी की जरूरत ही नहीं है। तो ये अपने आप में कैसे होते हैं मोनोएटॉमिक, ये चीज मैंने आपको कल ही बताई थी, यानी कि किसी से किसी से ये रिएक्ट ही नहीं करते हैं, ठीक है, अपने आप में ही खुश हैं, ठीक है। ये हम दो हमारे दो वाला कॉन्सेप्ट नहीं है इनका, ये हम अकेले और हम अकेले ही हैं, ठीक है। चलो खैर, अब देखो यहाँ पे आपका अब क्या सीन बन रहा है। यहाँ पे हमने उठाया सोडियम को, अब बात समझना जरा ध्यान से। यहाँ पे क्या हुआ, सोडियम के पास आप देखोगे ध्यान से तो एक इलेक्ट्रॉन खाली है। लास्ट वाली शेल की बात करूँगा मैं, जब भी आपसे इलेक्ट्रॉन बोलता हूं ना एक या दो है, तो यानी कि मैं आपसे लास्ट वाली शेल की बात कर रहा हूं।
आपका मैग्नीशियम में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं, फिर आ गया आपका एल्यूमिनियम, इसमें तीन इलेक्ट्रॉन खाली होते हैं, सिलिकॉन में आपके फोर इलेक्ट्रॉन खाली होते हैं, फास्फोरस में फाइव और ये इस तरीके से सिक्स और यहाँ पर सेवन इलेक्ट्रॉन खाली होते हैं। तो अब देखना यहाँ पर ये जो सोडियम है रिएक्ट करने के लिए क्या होता है, आपका इलेक्ट्रॉन का लेन देन होता है, ठीक है। जो आपकी रिएक्टिविटी होती है ना बेसिकली, उसका मतलब होता है इलेक्ट्रॉन का लेनी देनी करनी है। तो यहाँ पे अब देखो सोडियम क्या करेगा, अपना पट से क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रॉन दे देगा, एक ही इलेक्ट्रॉन है इसके पास में और इसका साइज भी थोड़ा थोड़ा सा बड़ा है, तो ये क्या करेगा, कहेगा ले जाओ तुम मेरा इलेक्ट्रॉन ले जाओ, मजे में ऐश करो। लेकिन मैग्नीशियम कहेगा दो इलेक्ट्रॉन है यार, देने में थोड़ी सी दिक्कत तो होगी, लेकिन चलो तुम तब भी ले जाओ। लेकिन अगर मैं सोडियम मैग्नीशियम में कंपैरिजन करूं तो कौन सा ज्यादा रिएक्टिव होगा, आपका सोडियम ज्यादा रिएक्टिव होगा, क्योंकि इसे एक ही इलेक्ट्रॉन खोना है। फिर जैसे मैं आगे बढ़ूंगा एल्यूमिनियम से कहूंगा अरे तुम अपना तीनों इलेक्ट्रॉन दे दो ना मुझे, तो ये बोलेगा अरे तीन इलेक्ट्रॉन देने में भाई बड़ी मेहनत लगती है यार, लेकिन इतना रिएक्टिविटी मैं तुमसे करूंगा नहीं, जब बहुत ज्यादा कोई ऐसा एजेंट आएगा जो मुझे, जो ज्यादा वैसा होगा उसको मैं दे पाऊंगा अपने तीन इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो एल्यूमिनियम थोड़ी मुश्किल में देगा, यानी कि एल्यूमिनियम और भी कम रिएक्टिव होगा। फिर मैंने सिलिकॉन से कहा, सिलिकॉन से कहा आपने चार इलेक्ट्रॉन दे दो ना, वो कहेगा तुम्हारे पास भी तो चार इलेक्ट्रॉन है, तुम मुझे दे दो, ठीक है। तो सिलिकॉन बड़ी, सिलिकॉन मतलब सबसे ज्यादा कम रिएक्टिव हो जाएगा। लेकिन फिर जैसे ही सिलिकॉन से मैं फास्फोरस पे बढ़ा, तो फास्फोरस से मैं कहूंगा अपने पांच इलेक्ट्रॉन दे दो ना, वो कहेगा अरे तुम्हारे पास तीन है, तुम मुझे अपने तीन दो, ठीक है। तो फिर आपकी केमिकल रिएक्टिविटी यहां भी बढ़ जाएगी, क्योंकि इसे तीन इलेक्ट्रॉन मिलने की जो संभावना है वो थोड़ी ज्यादा है, ठीक है, समझ रहे हो, क्योंकि पांच इलेक्ट्रॉन पहले से लिए बैठा है और तीन इलेक्ट्रॉन एक्वायर करना कोई इतनी बड़ी बात नहीं है। फिर मैं सल्फर के पास गया, मैंने कहा तुम मेरे दो इलेक्ट्रॉन ले लो, इसने कहा चलो दे दो भाई फटाफट से निकालो। तो फिर छह इलेक्ट्रॉन पहले से हैं, दो आ जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। क्लोरीन ने कहा अरे एक ही इलेक्ट्रॉन है, ये तो क्लोरीन तो खुद ही आगे खींच लेगा, बोलेगा चलो लाओ अपना एक इलेक्ट्रॉन निकालो, तो ये और भी ज्यादा रिएक्टिव हो गया। तो आपने यहाँ पर एक चीज ऑब्जर्व करी होगी कि जैसे ही आपका आप किसी भी पीरियड की बात करोगे, देखो केमिकल रिएक्टिविटी सबसे पहले हम बात कर रहे हैं किसी भी पीरियड में, तो किसी भी पीरियड में क्या होता है, आपकी केमिकल रिएक्टिविटी फर्स्ट डिक्रीजेस। <clears throat> देखो फर्स्ट डिक्रीजेस यानी कि पहले ये क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। पहले आपने देखा सोडियम से लेके आपका सिलिकॉन तक क्या हुआ, ये पहले सोडियम में सबसे ज्यादा रिएक्टिविटी थी और सोडियम तक आते आते कम होने लग गई है। तो first decreases up to a semiconductor, ठीक है ना, यानी कि जैसे जैसे एक सेमीकंडक्टर आएगा इसकी रिएक्टिविटी कम होती चली जाएगी। लेकिन जैसे ही सेमीकंडक्टर से नॉन मेटल वाले हम यहाँ पे ग्रुप में बढ़ेंगे तो फिर आपकी क्या होगी, then it increases, then it increases. तो पहले तो ये डिक्रीज होती है आपकी जो केमिकल रिएक्टिविटी होती है किसी भी पीरियड की। कैसे मूव कर रहे हैं हम यहाँ पे, लेफ्ट टू राइट मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो आपकी केमिकल रिएक्टिविटी क्या हो गई, पहले डिक्रीज हो गई, पहले डिक्रीज होना स्टार्ट हुई कहां तक, सेमीकंडक्टर तक आपका, जब कोई जहां तक हमें कोई सेमीकंडक्टर नहीं मिला। फिर उसके बाद ये अगेन इंक्रीज होना शुरू हो गई अप टू ग्रुप 17, ठीक है। आपका जो सेवनटीन्थ ग्रुप होगा वहाँ तक ये इंक्रीज करेगी, क्योंकि एटीन्थ वाला तो भाई चुपचाप बैठा रहता है, उससे हमें ज्यादा मतलब होता नहीं है, ठीक है। तो बात समझ में आ गई क्या? सारी की सारी चीजें ना माइंड में घुसनी चाहिए, रटते तो यार दुनिया है, आपको माइंड में अपने घुसानी है चीजें तभी तो याद होगा। माइंड में वैसे भी आपको रटने को तो अभी बहुत सारी चीजें आएँगी। हिस्ट्री ऑफ इंडियन रेलवेज भी आपने वैसे मैंने समझा रखी है, हम्म? चलो ये आपका पीरियड हो गया और आपका आप ग्रुप्स की बात कर रहे हैं, ठीक है। ग्रुप्स में आप देखो क्या सीन होगा अगर हम केमिकल रिएक्टिविटी की बात करें। अच्छा, यहाँ पर आपकी एक दो मैंने आपको ऑलरेडी बता रहा हूँ, एक दो यहाँ पे एनोमलीज होती हैं तो उन पे अभी हमें ध्यान नहीं देना। एनोमलीज मैं आपको कराऊँगा, एक दो अपवाद होते हैं, वो अपवाद आते हैं हाफ शेल एनर्जी एक्वायर करने से, ठीक है। हाफ शेल की एनर्जी थोड़ी ज्यादा ही होती है इनकम्प्लीट शेल से, तो वो थोड़ी सी अलग चीजें हैं, अगर मैं सीधा वहाँ पे लेके जाऊँगा तो वो समझ भी नहीं आना और वो पूछा भी नहीं जाएगा, ठीक है। तो वो मैं आपको नोट डाउन कराऊँगा अलग से। तो अगर किसी ने इस बारे में बात करी एनोमली में सर ये है वो है, उसको मैं उल्टा लटकाऊँगा फिर, ठीक है। देखो अब ग्रुप की बात करी जा रही है, ग्रुप में क्या होगा। अब ना आप इतने सक्षम हो चुके हो कि आप खुद से चीजों को बताओ। जरा मुझे आप यहाँ पे बताओ केमिकल रिएक्टिविटी कैसी होनी चाहिए अगर मैं पहले वाले ग्रुप की बात करूँ। इस वाले ग्रुप को सपोज करो मैंने उठा लिया, और हाँ एक चीज और, केमिकल रिएक्टिविटी ना मेटल की अलग होगी और नॉन मेटल की अलग, जो आपकी नॉन मेटल्स हैं, ठीक है, इनकी अलग होगी। बात मेरी समझ में आ रही है क्या? देखो जैसे अगर मैं यहाँ पर बात करूँ तो आपका ग्रुप्स में अलग तरीके से आपकी केमिकल रिएक्टिविटी आपकी क्या करेगी, सॉरी मेटल्स में यहाँ पर आपकी अलग तरीके से अपना फंक्शन शो करेगी, नॉन मेटल में अलग तरीके से शो करेगी। अरे भाई कैसे करेगी, चलो आते हैं फिर से, कोई बात नहीं, मैंने आपको पूरा कॉन्सेप्ट तो दे दिया, अब आप लोग जरा खुद से अपना दिमाग लगा के बताओ क्या होगा। यहाँ पर मैंने बोला सबके पास में एक एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे खाली है लास्ट वाली शेल में, लेकिन ये जो फ्रांसियम है इसका बहुत बड़ा है ये, और आपका लिथियम तो छुटकू सा है। अब देखो क्या होगा, जब ये बड़ा है तो अपना ये वाला इलेक्ट्रॉन जो फ्रांसियम है ये ज्यादा जल्दी लूज कर देगा। अरे बोलो हाँ, यही तो ज्यादा जल्दी फेंक के कहेगा अरे लो तुम ले जाओ यार, एक, एक इलेक्ट्रॉन की बात है ना, ले जाओ, मुझसे तो वैसे भी नहीं संभाला जा रहा, न्यूक्लियस मेरा बहुत दूर है, ठीक है। तो यानी कि इसकी रिएक्टिविटी सबसे ज्यादा होगी किसके रिस्पेक्ट में, लिथियम के रिस्पेक्ट में, क्योंकि लिथियम बहुत छोटा है, तो इसकी रिएक्टिविटी कैसी हो रही है नीचे आते आते इंक्रीज होती जा रही है। तो अगर मैं यहाँ पर बात करता हूँ मेटल्स की, तो मेटल के केस में आपकी जो केमिकल रिएक्टिविटी है अप टू डाउन जाते हुए, अप टू डाउन जाते हुए आपकी मेटल की रिएक्टिविटी क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। अरे बोलो हाँ। देन अगर मैं नॉन मेटल की बात करता हूं तो नॉन मेटल में पिक्चर थोड़ी सी पलट जाती है। यहाँ क्या हुआ आपका, देखो फ्लोरीन तो छुटकू सा है, फिर आपका इसी तरीके से अगर मैं आपका यहाँ पे लेटर से एस्टेटिन की बात करने लग जाऊं, ठीक है, तो एस्टेटिन आपका काफी बड़ा होगा। अब जो फ्लोरीन है ये क्या करेगा, इसके पास में होते हैं सात इलेक्ट्रॉन, यहाँ पे क्या है लास्ट वाली ऑर्बिट में सेवन इलेक्ट्रॉन होंगे ना, तो ये सेवन इलेक्ट्रॉन इसके पास में है, न्यूक्लियस इसके पास में है, तो ये जो न्यूक्लियस है यही तो अट्रैक्ट करता है इलेक्ट्रॉन को। तो दूसरा वाला जब यहाँ पे हम नया इलेक्ट्रॉन एक्वायर करेंगे तो वो क्या कहेगा न्यूक्लियस, चलो ठीक है लेके आओ, मैं तो इसको भी यहाँ पे निपटा लूँगा, साथ में इसको भी चिपका लेता हूँ अपने। लेकिन इसका बेचारे का न्यूक्लियस तो बहुत दूर है, यहाँ पे सात इलेक्ट्रॉन चिपके हुए, इन सात इलेक्ट्रॉन को यहाँ पे इसको संभालना बड़ी मुश्किल हो रही है। फिर आप एक इलेक्ट्रॉन और लेके आ जाओ, फिर बेचारा कहाँ चिपकाएगा इसको, ठीक है। तो यानी कि केमिकल रिएक्टिविटी इसकी कैसी हो रही है नीचे आते टाइम, डिक्रीज हो रही है। अरे बोलो हाँ, क्लियर हो गया ना। तो इसकी जो आपकी नॉन मेटल्स की केमिकल रिएक्टिविटी होती है ये क्या करती है, डिक्रीज कर जाती है। क्लियर है क्या, समझ में आ गया? चलो ये हो गई आपकी केमिकल रिएक्टिविटी। अब हमें सबसे लास्ट वाला ट्रेंड देखना है जो आपका हो जाता है क्या, तो नेचर ऑफ ऑक्साइड आपका पूछा जाता है। अच्छा, यहाँ पर आप एक चीज देख रहे हो, अगर आप किसी भी बुक में पढ़ोगे या फिर आप कोई भी जो टेबल वेबल बनवाते हैं ना, उसमें आपको ये लोग क्या करते हैं, पीरियड का अलग बताएंगे। पीरियड में आपके छह पॉइंट, सात पॉइंट, छह पॉइंट क्या आपके, मैंने वो जो फोर्थ पॉइंट था उसमें मैंने आपके चार पॉइंट कवर किए हुए हैं, तो ऐसे दस पॉइंट बनवा देंगे और आपका फिर ग्रुप के अलग बनवाएंगे। तो वो याद करना तो छोड़ो, समझना तो छोड़ो, सॉरी याद करना भी बड़ा मुश्किल होता है उसको। तो मैंने यहाँ पर ये जो आपको लिखवाया है ना सारा का सारा समझा के, वो बहुत ही कंप्रेस्ड है, ठीक है ना। एक एक मैंने आपको हर एक फीचर का, ग्रुप का और पीरियड का, मेटल का, नॉन मेटल का, सबका एक साथ करा दिया, तो इससे आपको कभी कंफ्यूजन नहीं होगा कि किस केस में क्या हो रहा होता है, ठीक है। तो चलिए खैर, यहाँ पे हम बात कर रहे हैं नेचर ऑफ ऑक्साइड की। नेचर ऑफ ऑक्साइड, तो यहाँ पे तो यार इसको ना नोट डाउन करो, क्योंकि इसके लिए हमें फिर आपका एसिड और बेस ज्यादा अच्छे समझना पड़ेगा। तो मैं आपको बस एक चीज बताता हूं, ये आप ध्यान में रखिएगा कि कभी भी अगर हम पहले बात करेंगे नंबर ए पे किसकी, पीरियड की बात करेंगे, ठीक है ना। किसकी बात करेंगे भाई, पीरियड की। देन नंबर बी पे हम बात कर रहे होते हैं अपने क्या नाम, ग्रुप की, ठीक है। पीरियड हो गया, ग्रुप हो गया। अगर मैं पीरियड में बात करूं, यानी कि जब मैं लेफ्ट टू राइट जाता हूं किसी भी पीरियोडिक टेबल में, तो क्या होगा आपका नेचर ऑफ ऑक्साइड। जैसे लेटेस्ट से मैंने आपका वही वाला उठा लिया, ये मैं आपका एक ही लाइन में लिख दे रहा हूं, वैसे एक लाइन में होता नहीं है, चलो यार छोड़ो, पीरियोडिक टेबल में ही दिखा देता हूं आपको। ये है आपकी पीरियोडिक टेबल। यहाँ पे आपने देखा सोडियम है, ये मैग्नीशियम है, ये एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, फास्फोरस, ये आपके पूरे बने हुए हैं, सल्फर, क्लोरीन, ठीक है। और वो तो आर्गन तो ये अपना नोबल गैस है, इससे कोई अपने को लेना देना करना ही नहीं है। ये कौन से वाले कॉन्सेप्ट के हैं, हम एक हमारा कुछ नहीं, ठीक। चलो अब देखो यहाँ पर बेसिकली क्या होता है आपका, ये जो स्टार्टिंग के एलिमेंट होता है, ठीक है ना, ये जो आपका किसी भी पीरियड में स्टार्टिंग में होता है वो होता है आपका बेसिक, ठीक है। क्या होता है आपका, ये हाईली बेसिक होता है। इसको यार बना के लिखो, ऐसे मजा नहीं आएगा, पीरियोडिक टेबल में घुसा दोगे इसको। आ, इसकी ना ऐसे टेबल बना लो, सोडियम हो गया, मैग्नीशियम हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, सिलिकॉन, और क्या होता है भाई फास्फोरस, सल्फर, देन आपका क्लोरीन आता है, ठीक है। अब देखो इसमें क्या होगा, ये जो सोडियम है ये होगा आपका कैसा, हाईली बेसिक, हाईली बेसिक होगा, यानी कि ये सबसे ज्यादा बेसिक होता है, इसका जो ऑक्साइड होता है, ठीक है। और जो क्लोरीन होता है ये होता है आपका हाईली एसिडिक, कैसा होता है, हाईली एसिडिक होता है। और फिर ये जो बीच में आपको यहाँ पे एल्यूमिनियम और सिलिकॉन दिख रहा है, ये पता कैसे होते हैं, ये होते हैं एम्फोटेरिक। एम्फोटेरिक का मतलब समझते हो, अभी समझाता हूं अगर आपको नहीं पता है एम्फोटेरिक, क्योंकि अक्सर क्वेश्चन भी पूछा जाता है एम्फोटेरिक का।
ये जो एल्यूमिनियम के ऑक्साइड होते हैं और जो सिलिकॉन के होते हैं, ये बेसिक भी हो सकते हैं और फिर ये आपके कैसे हो सकते हैं, एसिडिक भी हो सकते हैं। बेसिकली होता क्या है, ये आपका बेसिक से यहाँ पे इसका जो नेचर है, नेचर ऑफ ऑक्साइड बेसिक से आपका कैसा होता जा रहा है, जैसे आप लेफ्ट टू राइट बढ़ोगे एसिडिक होता जा रहा है। तो एक कंडीशन आती है जहाँ पर जो ऑक्साइड है वो बेसिक भी होते हैं, एसिडिक भी होते हैं। ये इनकी जिस रिएक्शन में आप यूज करवा रहे हो, जैसे यूज करवा रहे हो, उस पर डिपेंड करता है। अब इसके लिए हम जब रिएक्शंस पढ़ेंगे तब आपको और भी ज्यादा क्लैरिफाई होगा। ये एसिड और बेस एंड सॉल्ट वाला जब हम पढ़ेंगे थोड़ा सा तब आपको ज्यादा समझ में आएगा। फिलहाल आप ये नोट डाउन करो, लेफ्ट टू राइट जाते हुए आपका बेसिक, अगर मैं अब देखो यहाँ पे दो चीजें हो गई, अगर आपसे पूछा जाए बेसिक कैरेक्टर कैसा होगा, basic character of, of oxides, ठीक है, तो ऑक्साइड्स का बेसिक कैरेक्टर कैसा हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, तो यहाँ पे लिख लो भाई डिक्रीज हो गया। अगर आपसे पूछ ले कि एसिडिक कैरेक्टर कैसा हो रहा है, ये ना ऐसे घुमा घुमा के क्वेश्चन पूछते हैं यार, है एक ही चीज, एसिडिक कैरेक्टर ऑफ ऑक्साइड्स कैसा होता है पीरियड में, तो ये देखो इंक्रीज होता जा रहा है, ठीक है। तो बस इतनी सी बातें आपको ध्यान में रखनी है। ये किसकी बात हो गई, ये आपकी होगी पीरियड की बात। ग्रुप यहाँ पे टंगा रह गया, कोई बात नहीं, इसको नीचे फेंकते हैं। आओ भाई नंबर बी पे, अगर मैं आपसे बात करूँ अब किसी ग्रुप में क्या होगा, देखो भाई अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि भाई किसी ग्रुप में क्या होने वाला है, ये हो गया ग्रुप, तो किसी भी ग्रुप में ना लेटेस्ट से ये वाला ग्रुप है, तो यहाँ पर ना ये जितने सारे के सारे हैं, लेटेस्ट से मैंने यहाँ पर आपको सोडियम वाला ग्रुप उठा लिया, ग्रुप वन, लिथियम हो गया, सोडियम हो गया, पोटेशियम हो गया, ये देखो lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium, ये सब क्या है, ये सारे के सारे बेसिक ऑक्साइड है, ठीक है। यानी कि आप किसी भी पीरियड में चले जाओ तो अगर वो बेसिक ऑक्साइड, उसमें ना कोई चेंज नहीं आता, अगर ये बेसिक है तो ये सारे के सारे बेसिक होंगे, अगर यहाँ पर आपका एसिडिक है तो ये सारे के सारे एसिडिक ही होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप नोट डाउन कर लो एक पॉइंट, अगर ग्रुप में हम लिखना चाहें तो कैसे लिखेंगे, तो भाई यहाँ पर आप नोट डाउन कर लो ऑन गोइंग डाउन, क्या लिखवा रहा हूं भाई, on going down the group, यानी कि आप जैसे जैसे किसी भी ग्रुप में नीचे उतरते जाएँगे, ठीक है, सीढ़ी लगा के नीचे उतरोगे ना, चलो यहाँ पे on going down the group of periodic table, of periodic table, यानी कि जैसे जैसे आप पीरियोडिक टेबल में क्या कर रहे हो, ग्रुप के नीचे जा रहे हो, देयर इज नो चेंज, क्या होगा भाई, देयर इज नो, लिखो यहाँ पे नीचे आते हैं, देयर इज नो चेंज, किसमें भाई कोई चेंज नहीं है, in the nature of, in the nature of oxides of element, nature of oxides of the elements. Clear है क्या, फटाफट से बोलो हाँ, ठीक है। तो ये चीज आप नोट डाउन कर लो, जैसे जैसे आप ग्रुप में ना कोई चेंज नहीं होता, उनका नेचर जो होता है ऑक्साइड्स का वो सेम ही रहता है, क्लियर है। तो यहाँ पर आपका हमेशा के लिए, जिंदगी भर के लिए आपका जो पीरियोडिक टेबल है खत्म हो गया, दिमाग में सारी की सारी चीजें घुस गई क्या, अगर नहीं घुसी हैं तो जाके फिर से देखो एक बार लेक्चर, ठीक है।
चलो, ये सारी की सारी चीजें हो गई। अब मुझे आपको कराने हैं वन टू फिफ्टी के सारे के सारे एलिमेंट याद, ठीक है, वो भी लाइन से। तो ये मैं आपको एलिमेंट्स याद कराने की जो विद्या है वो कल सिखाऊँगा। और फिर इसके बाद आपका पीरियोडिक टेबल फिनिश है। अब मैं आपको अलग-अलग एलिमेंट के क्या-क्या इंपॉर्टेंट आपके यहाँ पे ऑक्साइड्स वगैरह हैं, जैसे कि आपका हाइड्रोजन हो गया, तो हाइड्रोजन को किसने खोजा, कौन से ईयर में खोजा, इसकी क्या-क्या इंपॉर्टेंट कंपाउंड बन रहे हैं, और ना कई सारे, जैसे अगर मैं आपसे बात करूँ टोटल मिला के शायद आठ या नौ बनते हैं अपने एलिमेंट जिनके आपके क्वेश्चन बहुत बार पूछे गए, ठीक है। तो इन आठ नौ एलिमेंट के जितने क्वेश्चन है कंपाउंड के, इधर उधर के, दुनिया जहान के, फलाना ढिमाका सब करा दूँगा, ठीक है, डोंट वरी अबाउट इट। तो आई थिंक आपका सेशन तो ये वाला अगेन छोटा ही रह गया क्या? नहीं, तो ये आप अगेन क्या करोगे, इन सभी को रिवाइज करो अच्छे से। इसके बाद मैं आपको एक छोटी सी वीडियो बना के अलग से ये एलिमेंट याद करवाने का बता दूँगा। याद करवाने में कुछ नहीं है, बस आपको हल्का सा रट्टा मारना पड़ेगा, और ये रट्टा मारने की कुछ बात नहीं है, लिखना है इसको बार बार, ठीक है, लिखना है वो मैं सिखाऊँगा, चलो कोई बात नहीं। अच्छा, मैं आपको ना एक क्वेश्चन दे रहा हूँ, इसका आंसर मुझे आप लोग सारे के सारे कमेंट करना, ठीक है। ये क्वेश्चन दे रहा हूँ, मुझे बताओ, एक एलिमेंट एक्स है, एक एलिमेंट वाई है, एक एलिमेंट जेड है, ठीक है। इनकी मैं आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन दे रहा हूँ। ये क्वेश्चन आएगा तो नहीं, लेकिन तब भी बहुत अच्छे से अगर आपने चीजों को समझा है तो आप इनको कर पाओगे, ठीक है। ये है आपकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। अब आप मुझे ये बताओ कि इनमें से कौन सा एलिमेंट ऐसा है जो कि आपका फर्स्ट क्वेश्चन, जो कि आपका सेकंड किसमें आएगा, ग्रुप में आएगा, ठीक है। कौन सा एलिमेंट सेकंड ग्रुप में आएगा? सेकंड क्वेश्चन सुनो ध्यान से, ऐसा कौन सा एलिमेंट है जो कि सेकंड पीरियड में आएगा, ठीक है, किसमें आएगा, सेकंड पीरियड में। और यहाँ पर मैं आपसे तीसरी चीज पूछ रहा हूं कि मुझे ये बताओ इनमें से कौन सा एलिमेंट जो है वो एटीन्थ ग्रुप में आएगा, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन का आंसर बताओ, गिवन है आपके सामने तीन एलिमेंट की कॉन्फ़िगरेशन, फटाफट से कमेंट करके बताइए, देखता हूं किसने क्या समझा है अभी तक की सारी की सारी चीजों को। एंड अच्छे से आप लोग मेहनत करते रहिए। देखो एक चीज आपको बताता हूँ, ये जो मेहनत होती है ना, जो आप अभी कर्मा कर रहे हो, जो आप अभी मेहनत कर रहे हो, ये रिफ्लेक्ट करेगी। अगर आप अभी मेहनत करोगे तो आपको फ्यूचर में कंफर्ट मिलेगा, ठीक है, सीधी सीधी सी बात है। अगर आप अभी मेहनत नहीं करोगे तो अभी आप कंफर्ट ले लो, बाद में क्या करोगे भाई, मेहनत करोगे। बुढ़ापे में मेहनत करना वैसे किसी को अच्छा नहीं लगता, तो बेटर है अभी मेहनत कर लो, जवानी है, शरीर भी है, मेहनत कर लो, ठीक है। पता नहीं लोग जवानी के चक्कर में क्या क्या करते हैं, आपको मेहनत करनी चाहिए, वो that is the right thing, है ना। मेहनत करिए अच्छे से, सारी की सारी चीजें आगे होती रहेंगी, ठीक है। चलो खैर, ये सारी की सारी बातें हैं, अगले सेशन में मिलते हैं। Thank you so much, God bless you all, take care, bye bye. मेहनत करते रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए। और यहाँ पर आपकी पीरियोडिक टेबल फिनिश हो गई है और आपका एक दो क्लास लेके जो भी एलिमेंट है वो फिनिश करवाता हूँ, ओर्स और मिनरल्स भी करा दूँगा, ठीक है। चिंता नहीं करनी यार। देखो मैं आपका इसी के साथ साथ मैंने आपकी आधी से ज्यादा हाफ केमिस्ट्री तो फिनिश ही हो गई, रिएक्शन और करवा दूँगा, पूरी केमिस्ट्री हो जाएगी इंपॉर्टेंट कंपाउंड के साथ में उनके कॉमन नेम, ठीक है। और क्या ही है केमिस्ट्री में। चलो खैर, अब इस सेशन को एंड करूंगा, बाय बाय।